किसान आंदोलन के बीच केंद्र का बड़ा फैसला। एक मार्च से गेहूँ की खरीदारी शुरू हो जाएगी। इसके लिए केंद्र सरकार ने राज्यों को दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। अपने निर्देश में केंद्र सरकार ने कहा है कि राज्यों में एक मार्च से गेहूँ की खरीद शुरू करें और 48 घंटे के अंदर ही किसानों के खाते में भुगतान की राशि भेजें। खास बात यह है कि सरकार का यह फैसला किसानों के बड़े पैमाने पर विरोध प्रदर्शन के बीच आया है, जो MSP की कानून गारंटी के साथ कई मांगों को लेकर शंभू बॉर्डर पर कई दिनों से डटे हुए हैं। वहीं खाद्य सचिव संजीव चोपड़ा का कहना है कि मुझे उम्मीद है कि खरीद सीजन से काफी पहले ही किसानों के मुद्दों को सुलझा लिया जाएगा। मुझे नहीं लगता है कि किसान आंदोलन का पंजाब में गेहूँ खरीद पर असर पड़ेगा। वहीं मिली जानकारी के मुताबिक संजीव चोपड़ा ने कहा है कि पंजाब में किसान विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, इसके बावजूद भी खरीद प्रक्रिया में किसी भी तरह के व्यवधान उत्पन्न नहीं होगा। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश, राजस्थान और बिहार में इस बार अधिक गेहूँ खरीदे जाने की उम्मीद है। साथ में उनका ये भी कहना है कि सरकार ने खरीद केंद्रों की संख्या बढ़ा दी है और राज्य सरकारों को जल्द खरीद शुरू करने का निर्देश दिया है ताकि किसानों को लंबी दूरी तय न करनी पड़े। उनका कहना है कि सरकार ने किसानों को उनकी उपज खरीदने के 48 घंटे के भीतर ही भुगतान करने का भी निर्णय लिया गया है, क्योंकि अधिक खरीद से सरकारी स्टॉक बढ़ेगा, जो वर्तमान में सात साल के निचले स्तर पर पहुँच गया है। वहीं खाद्य सचिव का कहना है कि कई क्षेत्रों में जल्दी बुआई और ठंडे व अनुकूल मौसम से इस बार बम्पर पैदावार की उम्मीद है। ऐसे में सरकार को इस बार 114 मिलियन टन गेहूँ की बम्पर पैदावार का अनुमान लगाया है। खाद्य सचिव ने कहा है कि कई क्षेत्रों में जल्दी बुआई और ठंडे व अनुकूल मौसम से इस बार बम्पर पैदावार होने की उम्मीद है। Bureau report, market times TV.